नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों 5G को लेकर काफी सारे इन्वेस्टर्स के बीच में सवाल उठ रहे हैं। लोगों का मानना है कि जैसे ही 5G Launch होगा, कुछ स्टॉक्स जो आपको बहुत ज्यादा बड़ा फायदा यानी प्रॉफिट यानी पैसा बना के दे सकते हैं, और उन्हीं स्टॉक्स को खोजने में पब्लिक लगी हुई है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस 5G से न केवल टेलीकॉम कंपनीज को फायदा होगा, बाकी अदर इंडस्ट्रीज को भी काफी बड़ा बेनिफिट होगा। ये आप, ये एक नेटवर्क है। फॉर एग्जांपल, इसका सबसे छोटा एग्जांपल बनाऊं तो एक जब बिल्डिंग बनती है, फॉर एग्जांपल एक घर बनता है, सबसे छोटा एग्जांपल नहीं तो एक घर बनता है, तो वहां पे ना बहुत सारी कंपनीज होती हैं जिसको बेनिफिट होता है। अब घर बन रहा है तो सबसे पहले तो जिसने लैंड एक्वायर कर रखा है, इसका लैंड बिका, उसको प्रॉफिट होगा। सेकंड नंबर पे जिसका बिल्डिंग मटेरियल सामान जा रहा है उसको बेनिफिट होगा, यहाँ जिसमें आपका स्टील आ सकता है, जिसमें आपका सीमेंट आएगा, ईंट आएगी। उसके बाद जो उसका प्लाई होता है, फिर उस प्लाई से घर में जो डेकोरेटिव सामान प्लाई वगैरह लगता है, उससे हो सकता है किसी प्लाई कंपनी को फायदा हो, किसी कंपनी का प्लाई यूज हो रहा हो। उसके बाद पेंट होता है तो पेंट कंपनी को। तो इसी तरीके से ना ये जो 5G है ना, इसको केवल और केवल टेलीकॉम से जोड़ के ना देखें, ये, ये एक पूरा बिजनेस लेके आएगा इंडिया में नया, और बहुत सारे सेक्टर्स निकलेंगे। काफी सारे लोगों को दोस्तों एक चीज मैं आपको बोलूंगा, शायद आपको अच्छी ना लगे, काफी सारे लोग बहुत इजी मनी मेकिंग सोचने लगते हैं मार्केट में एंड सोचते हैं यार 5G आ रहा है, इसका मतलब है भारती एयरटेल को या रिलायंस को बहुत बड़ा फायदा होगा, यहाँ खरीदारी करनी चाहिए, पैसा बनेगा। देखिए अगर इतना आसान होता मार्केट में पैसा बनाना एंड इतना इजीली आप लोग फ्यूचर को प्रिडिक्ट करते हैं एंड शेयर खरीद लेते, तो यहाँ हर कोई पैसा बना लेता, लेकिन इतना आसान नहीं है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है मार्केट की? सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मार्केट फ्यूचर डिस्काउंट करती है, यानी कि हमें जो चीजें दिख रही होती हैं उस पर स्टॉक पहले ही रिएक्ट कर चुका है, उसके बाद हमारे सामने चीज सामने आएगी, फिर आप कहोगे यार ये स्टॉक भाग रहा है, इसका मतलब ये और भागेगा क्योंकि ये इसकी वजह से भाग रहा है, तो आप फिर खरीदारी करोगे एंड ये आपका पूरा का पूरा खराब हो जाता है। पता है क्यों? क्योंकि इनकेस जो मार्केट सोच रहा था वो नहीं हुआ तो मार्केट का शेयर गिरेगा धड़ाम, क्योंकि वो पहले ही रनअप दे चुका है। अब मैं आपके साथ कुछ ऐसे शेयर Share करूंगा, यानी कुछ ऐसे स्टॉक Share करूंगा, यानी पांच ऐसे स्टॉक्स हैं जो आपके साथ Share करने वाला हूं जो 5G से रिलेट करते हैं। दोस्तों मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं यहां पैसा बनेगा, मैं कह रहा हूं ये रिलेट करते हैं, क्योंकि मैं झूठी दिलासा नहीं देता एंड मैं एकदम फैक्ट पे बात करता हूं। बाकी डिस्क्लेमर ये है कि अगर आपको पसंद आए, आपको लगे रीजनेबल चीज है कि खरीदना चाहिए तभी खरीदें, अदरवाइज ना खरीदें। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सारे स्टॉक Share करता हूं एंड बात करते हैं 5G कब तक लॉन्च होगा इंडिया में एंड सबसे पहले कौन लॉन्च कर सकता है।
सॉरी गाइस, सबसे पहले कौन लॉन्च कर सकता है, ये इंडिया टुडे, टुडे की तरफ से आज खबर आई है। तो देखिए, When will 5G launch in India and who will launch 5G services first, तो इसके बारे में बात करिए। सबसे पहले हाईलाइट्स देखें तो 5G is all set to be rolled out in India, यानी कि सब कुछ तैयार हो चुका है, बस 5G को लॉन्च होना रह गया है। Vodafone Idea, Airtel as well as Reliance Jio participated in the ongoing 5G spectrum auction. आप सभी को पता है 5G की स्पेक्ट्रम की ऑक्शन चालू है एंड जहां पे सबसे बड़ी बोली कहीं ना कहीं रिलायंस की तरफ से ही लग रही है, तो सारे के सारे लगा रहे हैं एंड चल रहा है काम। IT minister Ashwini Vaishnaw said an in interview with ANI that 5G will be ready to deploy in March 2023, यानी कि मार्च 2023 तक ये 5G services Bharat में आ जाएंगी। अब किस किस को फायदा हो सकता है एंड सबसे पहले कौन लॉन्च करेगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो माना ऐसा जा रहा है कि जो भी पहले लॉन्च करेगा इसका कोई परफेक्ट नाम नहीं है, हो सकता है वो एयरटेल हो, हो सकता है वो रिलायंस हो या वोडाफोन आइडिया हो, लेकिन ये मानना है मार्केट का कि ये तीनों ही ऑलमोस्ट सेम टाइम पे लॉन्च करेंगे, यानी कि हो सकता है आज कोई कर दे, एक हफ्ते में कोई कर दे, एक महीने में कोई कर दे, तो इसको क्या है कि आपस में सब कनेक्टेड होंगे एंड आसपास ही सबके नेटवर्क्स आएंगे। अब बात करें कि किस किस को होगा फायदा, इससे बेनिफिट कौन कौन करेगा, तो कुछ स्टॉक मैं बताता हूं। मेनली तीन स्टॉक्स तो सबको ही पता है, Vodafone Idea, Bharti Airtel and Reliance Jio. <clears throat> ये तो सबको पता है कि भाई इनको होगा ही होगा, लेकिन इनको कुछ चीजें चाहिए होती हैं दोस्तों, जैसे कि नेटवर्किंग के लिए टावर चाहिए। अब टावर भारती एयरटेल का तो इंडस टावर के पास जो है डायरेक्ट डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट है, तो वो सब्सिडरी भी है, तो भारती एयरटेल के द्वारा कहीं ना कहीं इंडस टावर को वर्क मिलेगा, काम मिलेगा, और सब्सिडरी ज्यादा चलती है as compare to its main company, ऐसा वॉरेन बफे जी कहते हैं। उनका मानना है कभी भी बड़ी कंपनी की कोई सब्सिडरी कंपनी मार्केट में आ रही हो तो खरीद लो उसे, वो बढ़नी ही बढ़नी है, लेकिन ये पहले से ही है। तो जब 5G आएगा तो यहाँ पे बड़ा काम आ सकता है, तो इसके चक्कर में आप इंडस टावर पे जरूर ध्यान रखिएगा। एंड ये स्टॉक काफी ज्यादा सही भी है वैल्यूएशन वाइज, एंड दूसरी बात इसकी डिविडेंड यील्ड भी काफी अच्छी है, तो ये आपको एक अच्छा मुनाफा दे सकता है। इसी तरीके से HFCL का रिलायंस जियो से कुछ कनेक्शन जोड़ा जा रहा है, तो HFCL आपके लिए ध्यान में रखने वाला शेयर होगा। हालांकि ये शेयर मल्टी बैगर रहा है पिछले कुछ समय में, एंड इस स्टॉक पे भी आप ध्यान रखें। एयरटेल, रिलायंस जियो, टोटल 5 शेयर हो गई है, लेकिन काफी बड़ी मार्केटिंग है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि एक प्रोडक्ट से काफी कहीं ना कहीं हर जगह इंपैक्ट होता है। अब कहां का इंपैक्ट हो सकता है, देखिए Tejas network, Tata communications, ITI, ये कुछ इस प्रकार के नाम है कि यहां भी बेनिफिट हो सकता है। TCS, Tata consultancy services को भी इसका फायदा हो सकता है, सॉफ्टवेयर के रूप में बना सकते हैं। तो ये सारी कंपनीज होंगी जिन्हें बेनिफिट होगा। तो ये थी मेरी वीडियो पूरे 5G Launch के ऊपर, इन कहां कहां आपको फोकस रखना चाहिए इन स्टॉक्स पे। होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.